तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है एंकरेज जो और्थरोडॉंटिक्स में यूज होती है तो एंकरेज बेसिकली आपकी रिजिस्टेंस है अन्वांटेड टूथ मुवमेंट पर यानि आप असान लफज में ऐसे समझें कि एंकरेज वह सपोर्ट है जिसके अगेंस्ट आप डि और उसकी डिफरेंट टाइपस है और उसको इंक्रीज कैसे किया जाता है उसकी लॉस कैसे होती है वह सारा कुछ इसमें देखेंगे तो एंकरेज बेसिकली यह है कि आपने जिस दान्त की टुथ की मुवमेंट करमानी है उस दान्त की मुवमेंट ओवराल किस सपोर्ट से ल इससे भी हो सकती है तो जो इंट्राओरल सोर्स है वो जो यूजिली आप टीथ को एज एंकर लेते हैं यानि कुछ टीथ होती है जिनकी आपने मुवमेंट करवानी होती है और बाकी टीथ को आप एज एंकर ले लेते हैं यानि उनके सपोर्ट के साथ उनकी रिजिस्टन्स को यूज करते हैं तो हर दान्त की अपनी एक रिजिस्टेंस है और अपनी उसकी एक एंक्रेज है डिपेंडिंग अनिट्स रूट सर्फिस और रूट की लेंथ है तो जो दंतों की बेसिकली और इंक्रेज हैं बेसिकली वह सब चल condiciones एरिया मपरें करती तो जटना दासका सर्फिस अर्या होगा उतना बढ़ार बैसे कलिफ ए उतनी यहां फंद जाक पते उसके यहां फिब आफ की रूट्फॉर्म में वह क्रॉस-siectional area बृता आता है तो तीन तरह के रूट्फॉर्म्स हो सकिनियाय Är ौांड, flat backwards, triangular नहीं कि उते चयों कूषेंपल डीयरों ये सीजीयाया कहा है। है मतलब इनकी इन दान्तों की एंकरेज सबसे इची होगी और फिर आपके साइज और नंबर आफ रूट्स है जितना बड़ा साइज जितने नंबर रूट्स आथा तो उतनी एंकरेज जादा है रूट लेंथ कभी यही सेम सीन है कि जितनी लंबी लेंथ होगी उतना विसली पर इंकली नेशन ऑफ टूत है उसमें बिदाता है कि आप उसकी इंकली नेशन के अगेंस्ट मुवमेंट करवा रहे हैं याई अगर बखली इंकलाइन टूत है और आप यह वर आल मुवमेंट लिए तो वह उसको जादा अच्छा एंकर यानि उसको रिजिस्ट करेगा जो अगर आपका यह वाला दाथ एंकर यूट के अंदर है और फिर एंकलोज टीथ एंकलोज टीथ बैसिकली पीडियल उसका कोई नहीं होता तो डिरेक्टली वह बोन के साथ टैस्ट होता है जिसकी वज़ा से उसमें बैसिकली मुवमेंट हो इनहीं सकती तो यह सबसे अच्छ कि आपका वूविंग उनिटा उसकी एडियलेश्यो फोल रेश महनें चाहिए के एंकर युनेट यूं अन Qiya वह फॉर टाइम उना चाहिए एंट लीस्ट मूवinkyन के गभी एंटों के सर्फिस अरिया से एगर उसका रिलेशिन लें तो लेकिन के थ इतन श schaffen क्विदम जो मूविंग यूनिट है उसी की होगी तो इंट्राउरली सबसे पहला जो आपका स्वोर्स था वो दान थे दूसरा आपका अल्वेलर बोन और बेजल बोन है तो उसमें भी आप स्कूरूज लगा के जो है उसके उपर अप्लाइंस लगा के कोई तो उससे एंक्रेज ले सकत है जो कह परतृंने के बैसिक लिए उसका मॉस्व ज्यादा कोंट्रेक्ट करता मूश कर शक्या के मtv सब्सक्ता चारू कोंट्रेक्शन सब्सक्राइब ऑस कर लो और लो निधिरर टीथ है वह वह लिंग्वलीयंद हो रहे हैं तो आप उनपलाइनस लगा अना तो वह यह करती है कि उसमें एक मतलब स्वेस आ जाती है आपके दांतों जो लिप से दर्मेयान में तो वह जो मसल की फोर्स ना वह पीछे वायर के थ्रू मोलर्स पर चली जाती है और मोलर उसकी वज़े से डिस्टिलाइज हो जाती है तो यह एक और एंकरेज की एक्जैम्पल है पिर आ आपके फैसल बोन्स जाये और पिर आपकी फैसल बोन्स यह क्रेश हो जाएगी ऑब इस लिए जो लिए जाए यह दन्तों कि एफ़ाल है वह पहले देख लेते हैं तो पहले है कि पॉर्डिंग जार्ज इंवर्व मिन आपकी इसमें दोत्रा की ऐंगरें चो सकती है इन्ट्रम अग्जिलर है उसका मतलब यह अश्क मतलब यह जो मूविंग यूट यूट्ट ऑपर सेम आर्श में जानि मैं तो को जो हैं से गोसर दूसरा आपका मिंखले कें लिए शर्ट हो आपकी ब्हों थे सकते हैं। सभी इसके और इसकी एग्सक अर्ब को उसा कि जाने उसने फिकर में दिखाया हुआ है और क्लास टूरATOR के सीड़態 सब्सक्राइब करने के लिए को पीछे लेकर आना होता है और मोलर क्लास को आगे लेकर आना होता है तो मोलर से लेके अपर एंटीर हैं यहीड करने के लिए इसी तरह क्लास ठीक की अपकर इंडे इसा और आग सा merch के लिए और मोलर कोक zod वाना है तो अपर मोलर से लोर इंटिरियर पर यह लास्टिक लगते हैं पिर आपकी जो एंकरेज की टाइप आ जाती है वह है उसमें इंट्रा और लेक्स्ट्रा और मस्कुलर है तो वह पीछे देख लिए हैं फिर नंबर ऑफ एंकरेज यूनिट है उसमें पहला सिंपल सिंगल या प या मूविंग यूनिट के वले दांस से जादा है तो इसको आप गएंगे सिंगल एंकरेज है अगर मुल्टिपल दातों से एंकरेज लेके मूवमेंट करवा रहे हैं तो वह कंपाउंड एंकरेज होगी और इसी को रिइंफोर्स कर दिये किसी और तरीके से यानि मस्कुलर है एक्स्ट्राओर है टैर्ड लगा दिया है यां बोन से ले रहे हैं तो आपकी रिइंफोर्स्ट एंकरेज हो जाएगी और लास्ट आपकी मैनर ओफ एप्लिकेशन के हिसाब से उसमें सबसे पहले हैं सिंपल एंकरेज का मतलब यह है कि जो एंकर यूनिट है आपकी आपका प्रीमोलर है वो पड़ा हुआ है तो आपने अप्लाइंस लगाई है रिमूवल जिसके ओपर एक्स्क्रू लगावा जो उसको पुश करेगा बकल साइड पर अब इसकी एंकरेज जो साथ वले दान्तों से ली हुई है उसमें यह होगा कि उन दो दान्तों को वो जो इसको आप कहते हैं कि यह सिंपल एंकरेज दूसरी आपकी होती है स्टेशनरी एंकरेज ऑस तरह की मुवमेंट के दुरान होगी कि जब आपकी जो फोर्स लग रही है एंकर यूनिट के उपर वह उसको बॉडिली मूव कर वहा रही है तो वह बॉडिली मुवमेंट को और जो तीसरा आपकी रैसिप्रोकल एंकरेज वो है सिंपल कि आपने दो यूनिट्स को एक दूसरे के एक इस तरह डालना कि उनकी और ऑपोजिट मूवमेंट हो रही है इसमील एक फोसला कि आपनी डूसरे को अपनी तरफ कींचेंगा तो एक यससे हो जाएगा तो यह आपकी रैसिप्रोकल एंकरेज को कि अफिर नेक्स है कि आप अपनी एंकरेज को रिन फोर्स कैसे कर सकते हैं या या नि एंकरेज बढ़ानी है आपने तो इसके मुख्तलिफ मैथड़्स क्या होंगे तो उसमें आप्वियस सी एक्जैम्पल जो एक्जैम्पल कहले हैं या एप्स कहलें कि सबसे पहले बदाता क कि आपने जो रूट सर्फिस एरिया है जो आपका एंकर यूनिट का होगा उसको मैक्सिमाइज कर लें उसमें जादा दान्त एड़ कर लें जिनकी रूट मुल्टिपल होती हैं तो वह आपकी एंकरेज को इंक्रीज करें फिर जो सिंपल वले हैं वो यह है कि आप एक्स्ट आप लिंग्वल आर्च या ट्रांस पैलेटल आर्च यूज़ कर सकते हैं लिंग्वल आर्च लोर में यूज़ होती है दोनों मॉलर को मिलाग एक वायर जाती है आपके सलकस के अंदर से लिंग्वल साइट से तो उसका फाइदा यह होता है कि अगर एक साइड पर आपकी लग रही है मॉलर को मीजियलाइज करवाने के लिए तो यह जो लोर लिंग्वल आर्च होगी है उस फोर्स को दूसरे मॉलर पर यानि आप ऐसे समझे के शिफ्ट कर देगी और वह मॉलर तब तक मूव नहीं होगा जब तक दूसरा भी से उसके साथ मूव ना हो तो ऑविस अगरिक की प्लेट होती है जो पैलिट के साथ होती है यह इसेम काम कि दोना सिक्स की एंक्रेज को रिंफॉर्स करते हैं मिला देगा आपस में एक सिक्स तब तक नहीं मूव करेंगा जब तक दूसरा भी मूव ना हो अब इसलिए जज़ादा हो जाएगी तो आपका मूवम लें और फिर वन्टू को लग लें तो आपका जो पीछी एंकर यूनिट होगा 56 उस पर कम लोड और फोर्स पड़ेगी तो यह आपकी एंक्रेज लॉस को रूखेगा फिर टेंप्रेरी एंक्रेज डिवाइस हैं जो आपकी इंप्लांट होता है एड होता है जिसको आप कहते ह लग जाता है और से आप मुवमेंट करवा लेते हैं यानी एंक्रेज कर आ लेते हैं तो यह आप यूजली एबसुल्ट की करवाते हैं जिसमें आपने टोटली स्पेस जोगे वो तो अगर आपका काम से हो सकता है तो वह आपके लिए एंकर यूनिट पर कम स्ट्रेस होगा तो टिपिंग से करवाएंगे तो आपको जल्दी हो जाएगा दूसरा एंकर आपको थोड़ी चाहिए होगी फिर आप इंक्लूट कर लें एंकरेज के इंदर और लास्ट ली जो ग्रोस पैटर्ण का बताता है वह यह बताता है कि अगर आप के होरिजॉन्टल ग्रोवर हैं और मेंडिबलर प्लेंड एंगल जरा होरिजॉन्टल यानि कम है तो उसमें आपकी मीजिलाइजेशन कम क चांस कम होता है नैचरली तो इसकेस में अगर आपने करना है उसको मीजियलाज होने से रोकना है तो उस में अनुडर 알 moral होता है उसमें और है तो अगर इसकेस तो आपकी टेंपररी डिवाइस है तो आपकी टेंपरी टेवाइस हैं यह बेसी के ली छोटे से स्क्रूज होती हैं जो आप पों के इंदर लगा देते हैं और यह बोन के साथ मतलब अट्रैज हो जाते हैं उसी इंटिग्रेशन इनकी नहीं होती जो आपके नॉर्मल इंप्लांट्स की होती है लेकिन यह डिरेक्टली बोन के साथ लग जाते हैं और इम्मोबाइल हो जाते हैं बेसिकली और इसके उपर आप कोई भी एप्लाइस लगा के पावर चेन इसके अप्सीलूट एंखरेज देता है यानि खुद स्की मूव्मेंट जीरो होती है और टोटल मूविंट होती है वह मुविंग यूनिट की होती ते यह की दो तीन ताइप्स हैं बेसिकली दोतना का होता है सेल्फ टेपिंग या सेल्फ त्रेडिंग या सेल्फ ट्रिलिंग कर सेल्फ टैपिंग होता है उसके लिए आपने पहले एक पाइलट होल बनाना होता है जहां पर इसको इसको इंसर्ट करना है पहले से ड्रिल लेकिया पाइलट होल बनाते हैं उसके बाद इसको जो सेल्फ टैपिंग वाला है उस जो होल बनाया है या टनल बनाई हुए उसके इं प्रफिर आपका मैथर्ड होता है उपन मेथर्ड यह लगा सकते हैं तो यह उन्हें लगाया जाता है जहां पर है सौफ्ट इसमोवेबल नहीं होते जैसे टैस्ट जिंजवाया और दूसरे क्लोज होता है वहां आपका सफ्ट इस के नीचे रहता है उसका जो हैड़ होता है यहां पर लगा जाता है पर फिर पाथ डारेक्शन अब्लीक भी लगा सकते हैं पर पर पैंडिकुलर विल्गास जहां पर आपको अपर पर्पेंडिक्टिकुलर एरिया काम है तो आप अपलीक डिरेक्षन में लगाते हैं इंडिकेशन इसकी बैसिकली है कि एपसलूट आइकर जहां पर आपको चाहिए हो और उसके लावा कोई भी मूब्मेंट आप करवा सकते हैं जो पुस्टीरिय टीस ह तो इसके साइज के वाले से नहीं नहीं है और फिर उसका है तरीका क्या होता है जो आपका अब नहीं देना को या वैदै आप सिर्फ टॉपिकल या देढ़े आहांपर और उसकी आप उसको आप्सको इसरत करते कि वह कहता है यह प्षोत इसका है फायदा नहीं होतान। एक तो नीचे जो बोन पढ़ी होती है और सकी निरेशन कोई नहीं होती तो पेशनट को पेंड नहीं होनी अगर उपर से soft issues आपने anesthetize topically करती है और दूसरी बात ये कि जब आप insert कर रहे हैं और फॉर एक्जेंपल वो दांत के करीब चला गया पीडियल स्पेस में जा रहा है या रूट को टैच कर रहा है तो अगर आप में लोकल दिया है तो पेशेंट को पेन ही नहीं होगी और आपको नहीं पता चलेगा कि यह घलत डायरेक्शन में जा रहा है तो आप इसलिए प् इंप्लांट का पार्ट इंबेड़िड होना चाहिए तो फोर टू सिक्स मिली मेटर का पाइलट होल बना लेते हैं और उसके अंदर आप यहां तो हैंड से उसको जो इसका हैंड रिवन होता है उससे आप स्कूरू कर लें उसको यहां पिर उसके लिए भी आपको हैंड पी उसके हैंड पीस में लगा कि सिर्फ रोटेट करते जाना और बोन को काट के अंदर चला जाएगा रिमोवल भी सिंपल है जिस तरह लगाया इसी तरह उसको उन्स्कूरू करके आपने निकाल लेना कोई उसमें रॉकेट साइंस नहीं है पिर उसमें कॉंप्लिकेशन देना ह यानि आपकी एंगुलेशन ठीक नहीं थी तो डाइक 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 टाच कर रहा है उसमें यह है कि आपने प्री आप एक्सरे करवा लेना होता है इंटर रेडिकुलर जो बौन का एरिया है वह देख लेना कितना है और उससाब से उसको एंगुलेट करके डालना है अब फ लगा रहे हैं Eltern फीरिड उनर्वर को डैमिज हो सकता है अपर में लगा रहे हैं था य suffers की ओवर ग्रोफ हो सकता है और जाता हो जाता है रोसरो में आपका इंप्लांट वक्या फिर्ट बोनवेक्र लिचक्क्श Btw erste care नहीं था जबस फॉर्स लगी तो इतना नहीं ता उसके यहां फिर आपकी बोन ही वीक थी महां पर इसलिए वह लूज हो गया तो वह दो तरीके पताता है इसको ठीक करने के लिए पहला तो यह है कि आप उसी को थोड़ा सा दुबारा स्कुरू करतें तो वह दुबारा टाइट हो जाएगा अगर वह इसके बाद भी लूज हो जाए से ब्सक्रीड के ब्लाइब कहां जाए तक ब्लाइब आज गया वहां नहीं चोपर जोसरी सर्जेटिकर इंवो जरो इस में फ्लैब कर ने करना होता है जब तक वोने होती तब तक आप उसके उपर दान नहीं लगाते जब कि जो ऑर्थ में प्लांड वो इमीजियटली लोड किया जा सकता है वी जहलो बाकी विशकी डामेंशिन पॉस्ट्रूब्स पीरिट का प्रिःड के पर इन ब्राव कि याज pork इनकरेश प्लांड div कि क्या आपने मुव्मेंट स्थ पार्ट करने से पहले देखना कि मैं कितनी जो उसमें आपने यह बॉडिली मॉव्मेंट किरवानी है फिर आपने देख लेना है कि ओवराल ड्यूरेशन मज़े कितना लगेगा और स्केलेटल पैटरन गया है जो हमने पीछे भी देखा कि वर्टिकल ग्रोर गेंदर एंकरेज जाधा चाहिए होती है और लास्टी ग्लूजल इंटर लॉग य फिर आपकी उससाब से एक्स्ट्रेक्शन स्पेस में कुछ टाइपस होती है एंकरेज लॉस की वह देख लेंगे और एंकरेज लॉस के डिफरेंट रीजन्स है अप्लाइंस आपकी ठीक नहीं है पेशेंट उसको सही तरह से पहनता नहीं है अगर पिक्स्ट नहीं है तो औ पूर पेशेंट वीर यानि वह बैसिकली पेशेंट पहनता नहीं ठीक तो वह उसके वज़ा से ओगा तो यह आपकी रफ सी एंकरेज की थी सारी डिटेल्स ट्रीक कार में सलेक्षिज के सबसे ऑफ से जोंचे से अब इस आतार थे हैं आस्यों वारी एंप्सेलोट ते चिभी फहां तो यह की अम्हें इस फूर एक्ट्रैक्ट किया वा है और यह एक्ट्रैक्शन स्पेस हारी है यह हमने क्लोज कर लिए है तो हम जाएंपल ले लेते हैं फ़र्ज कर लेते हैं कि हमने इन तीनों को पीछे लिख जाना है स्पेस के इंदर क्लोज करने के लिए हमारा ओवर जैट पॉर एक्जेंपल 12 mm सा जिसको हम कम करके 2 mm पे लाना चाह रहे हैं और यह जो स्पेस हमने बनाई है यह 10 mm की स्पेस है अब हम चाहते ही है कि सारी सारी 10 mm स्पेस के इंतर यह तीनों दांत पीछे की तरफ आ जाएंगे तो हमारा जाएगा अब उसके लिए जरूरी है कि यह सारी की सारी स्पेस जो है फोर की यह वन टू थी की जो इनकी Μीजल मुवमेंट ना हो तो वह किसज जो 100% आपके मुविंड यूट की स्पेस के क्लोइघ होने से कवर होते यानि इसमें anchor unit की 0% movement है और 100% movement आपके moving unit की है, उनको आप कहते हैं absolute anchorage वाले cases है, फिर आपके cases है maximum anchorage वाले, उसमें यह है कि 75% जो space होगी वो, इसकी moving unit से होगी cover, और 25% आपकी जो space है वो, जो anchor unit है उसकी mesial movement से भी cover हो जाए तो आपके case, यानि normal overjet achieve हो जाएगा, अफ़र्स कर लेते हैं वो 10 है, initially 10 था हमने 2 लाना है, 8 mm इनोंने पीछे जाना है roughly, तो आपका जो overjet वो 2 mm हो जाएगा, तो 2 mm अगर यह आगे आ जाते हैं, तो it's okay, उसमें कोई वसला नहीं है, वो 80-20 की example बन गी है, लेकिन हमारे पास 75-25 की जो है वो, बुकिश बात है, कि 75% movement अगर आपकी moving unit की हो जाए, बाकी जितनी भी है, वो anchor unit की हो, तो यह maximum anchorage का case है, फिर इसी तरह moderate anchorage है, 50-50 हो जाता अगर 50% आपकी anchor की movement हो जाए, और 50% moving tooth की unit की, और desirable results achieved हो जाए, तो आपका, यह हो जाए, moderate anchorage, और lastly, आपका minimum anchorage है, minimum anchorage में यह है के, यह 75 हो जाएगा और य इस आपकी च्यों का, एक exercise की आपके, जो है, extraction space close करने के चार तरह की case होते हैं.